Students, chapter number 14 ecosystem, जिसमें कि अभी तक हम पढ़ चुके हैं component of ecosystem, structure of ecosystem, abiotic, biotic component. उसके बाद हमने बात की थी food chain and food web की। स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं Trophic Level की या पोषी स्तर की। Trophic Level या पोषी स्तर को समझने के लिए हमको ये समझना पड़ेगा कि Ecosystem में फूड चेन या खाद्य श्रृंखला में एनर्जी का या फूड का ट्रांसफ़र एक लेवल के थ्रू होता है। उन लेवल को Trophic Level या पोषी स्तर कहते हैं। इसको डिटेल में समझने के लिए इसकी हम डेफिनेशन देखेंगे, फिर डायग्रामेटिकली इसको समझेंगे। Students, let's see the definition of trophic level. Levels of food chain in which transfer of food and energy from producer to consumer called trophic level. Means पोषी स्तर खाद्य श्रृंखला के विभिन्न चरणों को जहां पर भोजन अथवा ऊर्जा का स्थानांतरण होता है पोषी स्तर कहते हैं। स्टूडेंट, जैसा कि हम जानते हैं फूड चेन में प्रोड्यूसर से कंज्यूमर, कंज्यूमर से primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer and decomposer, इन सभी में ऊर्जा एक खाद्य के रूप में एक लेवल से लेके दूसरे लेवल तक ट्रांसफ़र होती है। तो ये जो लेवल हैं जो कि फूड चेन में या खाद्य श्रृंखला में पाए जाते हैं, इन्हीं लेवल को हम पोषी स्तर या Trophic Level कहते हैं। इसको कैपिटल T से शो करते हैं और कई तरह के Trophic Level होते हैं जो कि अभी हम देखने वाले हैं। Types of trophic level. First trophic level और T1, इसके अंतर्गत पौधे आते हैं जो कि प्रोड्यूसर का कार्य करते हैं, for example green plant. Second trophic level और T2, इसके अंतर्गत उत्पादकों को खाने वाले शाकाहारी ऑर्गेनिज्म आते हैं, primary consumer. Third trophic level और T3, इसके अंतर्गत प्राथमिक उपभोक्ताओं अथवा शाकाहारी जंतुओं को खाने वाले मांसाहारी जंतु या कार्निवोरस एनिमल्स या फिर सेकेंडरी कंज्यूमर आते हैं। फोर्थ Trophic Level और T4, इसमें पाए जाने वाले सेकेंडरी कंज्यूमर को खाने वाले टॉप कार्निवोर्स आते हैं या ओमनीवोरस एनिमल आते हैं।
लास्ट है फिफ्थ Trophic Level और T5। इसमें मृतोपजीवी जैसे कुछ जीवाणु, कवक, कृमि आदि जीव आते हैं जो सभी पोषी स्तरों से डिकम्पोजिशन द्वारा।